आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करेगी यह सब्जी और मात्र 20 रुपए में मिलने वाली इस सब्जी से खराब से खराब कोलेस्ट्रॉल भी बाहर निकल जाता है। दिन में दो बार इस वीडियो में बताए गए तरीके के अनुसार इस्तेमाल करिएगा, आपको जबरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। और हमारे शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए गर्मियों में आप इस खास सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल करने से आपका जो मेटाबॉलिक रेट बढ़ने के साथ साथ ये शरीर को अंदर की तरफ से डिटॉक्स करने का काम करता है, आपकी आंतों के मूवमेंट को फास्ट करता है, पेट को आपके साफ करता है और पेट में जमा चर्बी को बाहर निकालने का काम करता है। और इसमें फाइबर और रफेज की मात्रा जीरो होती है, जो कि आपके वेट लॉस करने में भी काफी ज्यादा मददगार होता है। तो आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, बहुत कुछ नया सिखाने वाली होने वाली है। मुझे उम्मीद है आज इस वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं। तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें। वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगे और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिएगा बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। गर्मियों में सब्जियों को लेकर लोगों में काफी ज्यादा कंफ्यूजन रहता है कि कौन सी सब्जी को बनाया जाए, लेकिन गर्मी एक ऐसा सीजन होता है जिसमें सबसे ज्यादा हेल्दी सब्जी बाजार में आती है और इन हेल्दी सब्जियों की जो कीमत है वो भी काफी कम होती है। और ऐसी ही सब्जी की लिस्ट में सबसे ऊपर जो आता है वो आता है lauki. जी हाँ, आज हम lauki के बारे में ही बात करने वाले हैं। lauki एक ऐसी सब्जी है जिसका नाम सुनकर भले ही आपको अच्छा ना लगे, आप अपना मुंह टेढ़ा करें, कुछ भी करें, लेकिन ये सेहत के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होती है। इसके अंदर बहुत से पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो गंभीर से गंभीर समस्याओं को कम करने का काम करते हैं। और उन्हीं में से कोलेस्ट्रॉल की अगर हम बात करें तो कोलेस्ट्रॉल को कम करने में यह सब्जी काफी ज्यादा फायदेमंद होती है। तो चलिए बात करते हैं lauki को कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए कैसे यह फायदेमंद होती है और किस तरह से हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए जिससे कि ज्यादा से ज्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हमको इससे मिल सकें। कोलेस्ट्रॉल घटाने के लिए lauki की सब्जी किस तरह से फायदेमंद होती है, यदि हम इसके बारे में बात करें तो कोलेस्ट्रॉल से ग्रसित व्यक्तियों के लिए lauki की सब्जी खाना काफी बेहतर विकल्प के रूप में माना जाता है। इसमें कार्ब्स की जो मात्रा होती है वो बहुत कम होती है, इसमें पानी बहुत ज्यादा मात्रा में होता है और साथ ही साथ इसके अंदर जो डाइटरी फाइबर का भी ये बहुत अच्छा सोर्स होता है और इसमें शरीर का कोलेस्ट्रॉल को लेवल को कम करने में काफी ज्यादा मदद मिलती है। और इतना ही नहीं, कोलेस्ट्रॉल की वजह से बढ़े हुए वजन को कम करने में भी ये काफी ज्यादा फायदेमंद होती है। इसलिए lauki आपके लिए एक बेस्ट सब्जी है। और कोलेस्ट्रॉल घटाने के लिए आपको इसका सेवन कैसे करना है, यदि हम इसके बारे में बात करें तो इसको कई तरह से आप प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहला जो होता है वह है आपका lauki के रायते के रूप में।
इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको lauki को पतला पतला काट लेना है, उसको कद्दूकस आपको कर लेना है और इसको एक हल्का सा आपको उबाल लगा लेना है। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको एक कटोरी दही लेनी है, थोड़ा सा काला नमक डालना है और थोड़ा सा उसमें जीरा पाउडर डालना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और ये आपका बहुत ही बेहतरीन lauki का रायता आपका तैयार है। आप इसे दोपहर के खाने के साथ इसको ऐड कर सकते हैं, इससे आपको बहुत जल्दी आपको फर्क दिखाई देना शुरू हो जाएगा। और नेक्स्ट तरीके बारे में बात करें तो वो है lauki का जूस। ये एक आपके लिए एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन हो सकता है। इसके लिए आपको करना क्या है कि lauki को आपको कद्दूकस करना है या फिर आपको छोटे छोटे टुकड़ों में इसको पीस कर लेना है और उसके बाद एक सूती कपड़े की मदद से आप इसका जूस निकाल सकते हैं और इसमें आप थोड़ा सा काला नमक डाल पी सकते हैं, तो ये आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहता है। और आयुर्वेद के अनुसार सुबह के वक्त खाली पेट lauki का जूस पीना काफी ज्यादा अच्छा रहता है। और नेक्स्ट, वजन को कम करने के लिए आप उबली हुई lauki का इस्तेमाल खाली पेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको पानी और छिलके के साथ ही आपको इसका इस्तेमाल करना है। आप चाहे तो इसमें थोड़ी दही भी ऐड कर सकते हैं, इससे आपको टेस्टी हो जाएगा और वेट लॉस भी तेजी से होगा। और इसके लिए आपको करना क्या है कि lauki को छिलके सहित ही आपको मोटा मोटा आपको काट लेना है, इसको पानी में आपको डालना है और इसमें आपको दो सीटी लगाकर इसको आपको उबाल लेना है। और उसके बाद आपको lauki को अच्छे से उसको मैश करना है और इसमें थोड़ा सा काला नमक डालना है, अजवाइन डालनी है और थोड़े से हरे धनिए की उसमें पत्ती डालनी है। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये वेट लॉस करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। तो इस तरह से आप बताए गए इन तीनों तरीकों में से कोई सा भी तरीका आप अपना सकते हैं, ये आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन होगा। यदि हम बात करें कि lauki में कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं जिनकी वजह से lauki अन्य बीमारियों में भी काफी ज्यादा फायदेमंद होता है। lauki में मुख्य रूप से एंटीऑक्सीडेंट है, मैग्नीज है, जिंक है, प्रोटीन है, विटामिन बी है, विटामिन सी है, आयरन है, सोडियम है, पोटेशियम जैसे महत्वपूर्ण माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारे शरीर को बहुत सी बीमारियों से बचाव करते हैं। ये न्यूट्रिएंट हमारे शरीर को एनर्जी देते हैं, पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करते हैं, आपकी कब्ज की समस्या से काफी ज्यादा राहत देते हैं, डायबिटीज की समस्या में भी काफी ज्यादा फायदेमंद होते हैं, फैटी लीवर की समस्या को ये दूर करते हैं, आपको एसिडिटी और गैस की समस्याओं से बचाव करते हैं, हाई ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल करने का काम करते हैं क्योंकि अंदर पोटेशियम भरपूर मात्रा में होता है, यूरिक एसिड के लेवल को भी ये कम करते हैं, हार्ट डिजीज और स्ट्रोक होने का जो रिस्क है उसको ये काफी हद तक कम करते हैं। अब हम बात करें कि आपको lauki का इस्तेमाल करने में कुछ सावधानियां रखनी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। बेसिकली lauki का जूस यदि आप सेवन कर रहे हैं तो किसी अन्य वेजिटेबल जूस के साथ आपको इसको मिक्स करके नहीं पीना है।
और जूस बनाते समय आपको एक चीज का और ध्यान रखना है कि जूस आपका कड़वा नहीं होना चाहिए, lauki आपकी कड़वी नहीं होनी चाहिए। उससे पहले आप उसको टेस्ट कर लें, यदि वो कड़वी है तो आप उसका इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि कड़वी lauki में ट्राईसाइक्लिक नाम का एक कंपाउंड होता है जो कि आपको डिहाइड्रेशन की समस्या, जी मिचलाने की समस्या और गैस की समस्या कर सकता है। इसलिए आपको कड़वी lauki का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। तो फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। और कोलेस्ट्रॉल के संबंध में और वेट लॉस के संबंध में पहले बहुत सी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहें तो उन वीडियो को भी देख सकते हैं। दो वीडियो का जो लिंक है वो आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही और मैं उम्मीद करता हूं आज इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा। यदि आपने नया सीखा है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं डॉक्टर ए के सिंह आपसे फिर मुलाकात करेंगे। इतने आप अपना ख्याल रखें, खुश रहें, सेहतमंद रहें और इस चैनल की अपने फायदे की सभी वीडियोस को देखते रहें। यदि आप चाहते हैं कि वो कौन सी आदतें हैं जो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकती हैं तो आपको ये ऊपर वाली वीडियो देखनी चाहिए और छोटे-छोटे काले बीजों से वेट लॉस कैसे करें उसके लिए आपको ये नीचे वाली वीडियो देखनी चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।